अपने होने वाले बच्चे को कौन सी स्पेशल जगहां पर लेकर जाने वाले हैं रनबीर कपूर और रनबीर कपूर ने इस बात का खुलाजा खुद एक इंटर्व्यू के दौरान किया है बॉलिवुट के क्यूट कपल आलिया भट और रनबीर कपूर मॉम डेड बनने वाले हैं दोनों काफे खुश हैं और इस बात की जानकारी खुद आलिया भट ने सोशल मीडिया के जरी अपने फैंस को दी थी आलिया भट ने अपनी फ्रेग्नेंसी की खबर से सब को चुका दिया था रनबीर कपूर रक्सर अपने होने वाले बच्चे को लेकर बात करते दिखते हैं अब उन्होंने एक इंटर्व्यू के दौरान बताया कि वो अपने होने वाले बच्चे को कौन सी जगहां पर ले जाना चाहते हैं रनबीर कपूर इन दिनों अपनी अपकमिंग फिल्म शम्शीरा के प्रमोशन्स में काफे विज़ी चल रही है रनबीर कपूर ने एक इंटर्व्यू में अपने होने वाले बच्चे को लेकर एक बहुत बड़ी बात कही है उन्होंने बताया कि वो अपने आने वाले बच्चे को सबसे पहले कौन सी जगहां पर ले जाना चाहते हैं उन्होंने बताया कि मसाई मारा के जंगल में रहना बहुत मुश्किल है क्योंकि वहाँ पर ना इंटरनेट है और ना ही टीवी वहाँ पर हर किसी को साड़े चार बजे सुभा उठना पड़ता है और वहाँ पर सिर्फ चाय और कॉफी ही मिलती है रनबीर कपूर ने कहा कि जंगल में जब आप गाड़ी चला रही होते हैं तो बहुत कुछ होता है वहाँ की सुन्दर हवा और नैच्रल एयर आप जंगली जानवरों को जागते हुए देख रही होते हैं जंगली जानवर अपना श्रिकार कर रही होते हैं और सोने जा रही होते हैं। ऐसे जानवर जो सतर्क हैं ये सोच कर कि कोई श्रिकार आने वाला है, वहांकी टेंचिन ओर सुन्दरता यही जीवन है। आप असिसका अनुभव करें। मैं अपने बच्चे को मसाई मारा की जंगल में ले जाने के लिए इंतिसार नहीं कर सकता। इससे ये बात तो साफ है कि रनबीर कपूर अपने आने वाले बच्चे को मसाई मारा ले जाना चाहते हैं। आपको याद होगा कि सोशल मीडिया पर आलिया भट ने अपनी फ्रेग्नेंसी अनाउंस करके सब को चोका दिया था। अब उनके आने वाले बच्चे को लेकर नया नया अपडेट सामने आता रहता है और फैंस भी इस से जुड़ा हर अपडेट जानना चाहते हैं।